अब जब आपने वीडियो पर क्लिक ही कर दिया है तो शुरुआत के पाँच छः मिनट आप वीडियो देख लीजिए, फिर आपको खुद पता चल जाएगा कि ये वीडियो आपकी कितने काम की है। 2018 और 19 का पेपर हम सॉल्व कर चुके हैं। 2020 का प्रश्न पत्र है, 100 प्रश्न इसमें हैं जो कि 75 मार्क्स के होते हैं Awadh University के प्रश्न पत्र के हिसाब से। वैसे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण ही होंगे, क्योंकि यूपीएससी लेवल तक के जो प्रश्न हैं वो बिल्कुल ऐसे ही होते हैं Pre एग्ज़ाम के। ये जो प्रश्न पत्र इसमें बहुत ज़्यादा मैप लोकेशन पे क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसलिए ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। आप आगे कुछ चार पांच प्रश्न ही देखेंगे तो हम आपको जो मैप लोकेशन बताएंगे तो इसे आपको पता चल जाएगा कि इन प्रश्न की व्याख्या आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है, हम आपके लिए कितना इसमें आपके लिए हम कर रहे हैं। ठीक है, तो बस अब बिना कोई देर किए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि बरमूडा ट्रायंगल कहाँ स्थित है, उसकी लोकेशन पूछी गई है। चार ऑप्शन आपके पास हैं कि नॉर्थ वेस्टर्न अटलांटिक ओशन है, या आपका साउथ ईस्टर्न अटलांटिक ओशन है, या नॉर्थ पैसिफिक ओशन है, या साउथ इंडियन ओशन है। बरमूडा ट्रायंगल के बारे में आपने सुना होगा कि वो जो है एक ऐसा ट्रायंगल है कि जिसके ऊपर से भी अगर कोई एरोप्लेन वगैरह पास होती है तो ग्रेविटी इतनी ज़्यादा है कि उन चीज़ों को अपने अंदर खींच लेता है और कई जो है वहाँ पे जलयान या हवाई जहाज़ तक उसमें गायब हो चुके हैं। तो ये आपका पाया जाता है उत्तर पश्चिमी अटलांटिक महासागर में। ठीक है, ये आपकी मैप लोकेशन है, आप यहाँ पे इसको देख सकते हो। दूसरा क्वेश्चन है, हाईएस्ट सैलिनिटी यानी सबसे ज़्यादा लवणता जो है वो कहाँ पाई जाती है दिए गए चार ऑप्शन में से। तो जो डेड सी है यानी मृतक सागर, उसमें सबसे ज़्यादा लवणता पाई जाती है गिवन ऑप्शन में से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि क्वेश्चन नंबर है हमारा थ्री। ये है कि which among following is cold current. ये जो चार ओशियन करंट्स यानी समुद्री धाराएं दी हुई हैं, इसमें कौन सी ठंडी है? ब्राजील, गल्फ स्ट्रीम, क्यूरोसियो या हम्बोल्ट। तो ये हम्बोल्ट सही है, इसको पेरूवियन करंट भी बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं, द स्ट्रेट, स्ट्रेट को ही हिंदी में जलडमरू मध्य कहते हैं, वो कौन सा है जो एशिया एवं उत्तरी अमेरिका को अलग करता है? बेरिंग, पाक, जिब्राल्टर या मलक्का। तो जो एशिया से उत्तरी अमेरिका को अलग करता है वो बेरिंग जलडमरू मध्य। ये आप देखिए, ये आपका जलडमरू मध्य है जो अलग कर रहा है। क्वेश्चन नंबर पाँच है हमारा, जो मलक्का जल संयोजी यानी मलक्का स्ट्रेट है वो आने जाने की सुविधा प्रदान करता है। चार ऑप्शन दिए हैं, इसमें से किनके बीच में? हिंद महासागर से चीन सागर, या लाल सागर से भूमध्य सागर, या अटलांटिक महासागर से प्रशांत महासागर, या काला सागर से भूमध्य सागर। तो सही उत्तर है
हिंद महासागर से चीन सागर तक।
प्रश्न नंबर छः देखते हैं, डिएगो गार्सिया जो है वो कहाँ है? चार ऑप्शन है, Indian Ocean, Pacific Ocean, Arctic Ocean या अटलांटिक ओशन। तो इसका सही उत्तर जो है वो इंडियन ओशन है, ये आपकी लोकेशन रही।
देन है सारगैसो संबंधित है, इनमें से किसमें से, उत्तरी प्रशांत या उत्तरी अटलांटिक या दक्षिणी प्रशांत या दक्षिणी अटलांटिक? तो सही उत्तर उत्तरी अटलांटिक है। आप ये जान लीजिए है क्या, उत्तरी अटलांटिक महासागर में जो समुद्री धाराएँ बह रही हैं ना, तो वो जायरो पैटर्न बनाती हैं, गोल गोल पैटर्न बनाती हैं, उनके बीच में सारगैसो नाम की समुद्री घास पाई जाती है, वो एकदम से इकट्ठा हो जाती है और उसी को सारगैसो सी यानी सारगैसो सागर के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, ग्रेट बैरियर रीफ है क्या है? चार ऑप्शन है, ऑस्ट्रेलिया के निकट एक प्रवाल भित्ति, राजस्थान में एक जल विभाजक, चीन की दीवार या राकी पर्वत की एक श्रृंखला। तो सही उत्तर है ऑस्ट्रेलिया के निकट एक प्रवाल भित्ति। ठीक है, बैरियर जो ये रीफ है, रीफ का मतलब ही होता है प्रवाल भित्ति। ठीक है, कोरल एंड कोरल रीफ वाला जो चैप्टर आपको मिलेगा आपकी बुक में, उससे ये संबंधित है। प्रश्न नंबर नौ है, विश्व में सबसे अधिक लवणीय सागर या झील कौन सी है? अभी इससे एक प्रश्न और आ चुका है और पिछले पेपर में भी अगर आपने वीडियोस देखे हैं तो वहाँ पर भी पूछे गए। इसीलिए मैं कहता हूँ कि प्रीवियस ईयर बहुत महत्वपूर्ण है, वो किसी भी एग्जाम के हों। हम आपके लिए बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, आप ये चीज़ अभी समझ रहे हैं या नहीं समझ रहे हैं मुझे नहीं पता, लेकिन आप जब ये समझेंगे तो आपको पता चलेगा कि प्रीवियस ईयर कितने महत्वपूर्ण है, हमारी ये वीडियो आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है। यहाँ पे सही उत्तर आपका है डेड सी यानी मृत सागर, सॉरी मृत सागर वहाँ पे था पिछले उसमें जब आपके पास लेक वन का ऑप्शन नहीं था। जो लेक वन है वो मृत सागर से ज़्यादा खारी है, तो ऑप्शन डी सही है। अगला प्रश्न आपका है, निम्नलिखित से कौन सा महाद्वीपीय सागर का उदाहरण प्रस्तुत नहीं करता है, यानी कॉन्टिनेंटल सी का कौन सा जो है इसमें से उदाहरण प्रस्तुत नहीं करता है? ये बाल्टिक सी है, अरब सी है, नॉर्थ सी है या येलो सी है? इसका सही उत्तर है येलो सी यानी पीत सागर। ये जो है महाद्वीपीय सागर का उदाहरण नहीं है, बाकी बाल्टिक, अरब और उत्तरी सागर हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है कि महासागरीय जल में लवणता यानी जो सैलिनिटी है उसकी अधिक मात्रा किन अक्षांशों के बीच में पाई जाती है? तो इसका सही उत्तर है 20 से 40 डिग्री अक्षांशों के मध्य, यानी 20 टू 40 डिग्री लैटिट्यूड के बीच में। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिस द्वीप द्वारा अगुल्हास धारा दो भागों में विभाजित होती है वो द्वीप कौन सा है? जावा आइलैंड है या आइसलैंड है या क्यूबा है या मेडागास्कर है? आपको पता है कि अगुल्हास धारा इंडियन ओशियन की एक धारा है जो कि मेडागास्कर से जाकर के डिवाइड हो जाती है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह, टर्की स्थित है। देखो सीधा सीधा लोकेशन पूछ रहे हैं, सब मैप लोकेशन पे बात हो रही है। काला सागर और कैस्पियन सागर के बीच में है या काला सागर और भूमध्य सागर के बीच में है या स्वेज की खाड़ी और भूमध्य सागर के बीच में या इनमें से किसी के बीच में नहीं है। ठीक है, तो हमारा जो सही उत्तर है वो है काला सागर और भूमध्य सागर। आप लोकेशन यहाँ पे टर्की की देख सकते हैं। आप यहाँ पे देखेंगे कि इसके जो पूर्व में है वो रूस और ईरान है, पश्चिम में जो है ग्रीस और बुल्गारिया है, उत्तर में काला सागर है और दक्षिण में इराक, सीरिया और भूमध्य सागर है। देखो दोनों माध्यम में पेपर है। आ, हम ये समझ रहे हैं कि जो इंग्लिश मीडियम वाले होंगे वो इधर आप देख ही रहेंगे, सही ऑप्शन हम बता ही रहे हैं, हमें भाषा की कोई समस्या नहीं है। लेकिन जिस जिस जो हिंदी मीडियम वाले वो अंग्रेजी वाला भले ना समझ पाएँ, लेकिन हिंदुस्तान में खासकर जिस साइड की यूनिवर्सिटी है यहाँ पे अंग्रेजी समझने वाले हिंदी ज़रूर समझेंगे। तो हम ये सोच समझ के चल रहे हैं। आपको कोई भाषा की दिक्कत होगी तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगला प्रश्न है सारगैसो सागर की विशिष्टता क्या है। देखो अभी सारगैसो सागर उधर पूछी पीछे ही पूछा गया था, तो आप समझ सकते हैं कि विशिष्ट समुद्री वनस्पति हमने बताया था ना कि समुद्री घास पाई जाती है। अगला देखिए कि जीवमंडल आवरण के परत की मोटाई कितनी होती है, यानी जो आपका बायोस्फीयर है तो वो कितना मोटा है। तो देखो इसका आप गूगल करोगे तो आपको इसमें से सारे आंसर मिल जाएंगे, कोई एक आंसर आपको नहीं मिलेगा, ठीक है, क्योंकि इसकी कोई निश्चित ऊंचाई ऊंचाई बताई नहीं गई है। अब यहाँ पे इन्होंने प्रश्न पूछा है तो आपको ज़्यादा उत्तर जो मिलेगा वो 15 से 20 किलोमीटर का मिलेगा। अगला है विश्व को प्राकृतिक प्रदेशों में विभक्त करने वाले भूगोलवेत्ता कौन थे। चार ऑप्शन आपके पास दिए हुए हैं। हर्बर्टसन जो है 1905 में इन्होंने विश्व को पांच मुख्य प्राकृतिक प्रदेशों में बांटा था। अगला प्रश्न है शुष्क रुद्धोष्म तापीय ह्रास दर यानी dry temperate thermal degradation rate की दर क्या होती है। ठीक है, तो ये जो वायु में तापपतन दर है उससे संबंधित है, तो ये आपकी है प्रति हजार मीटर पर 6.8 degree centigrade, right. Next question है what is called a cyclone's calm zone. चक्रवात का शांत क्षेत्र क्या कहलाता है। चार ऑप्शन है, चक्षु यानी आई, गर्त यानी ट्रफ, परिक्षेत्र यानी इनक्लोजर और केंद्र या सेंटर। तो चक्रवात जो है उसको हम उसके केंद्र को बोलते हैं चक्षु, ठीक है, सेंटर में लो प्रेशर होता है। क्वेश्चन नंबर 19 है वर्तमान भूत की कुंजी है जैसी मौलिक संकल्पनाओं का प्रतिपादन किसने किया। 2019 के जो पेपर था उसमें यही क्वेश्चन आया था। यानी अब सोचो कि अगर 2020 में प्रश्न में परीक्षा देने वाले व्यक्ति ने अगर 2019 का पेपर सॉल्व किया होता तो सीधा सीधा उसको आंसर मिल जाता। खैर यहाँ पे आंसर जो है वो जेम्स हटन है। नेक्स्ट देखते हैं इनमें से कौन सा सबसे अधिक स्थिर पारितंत्र है, यानी सबसे स्टेबल इकोसिस्टम कौन सा है। तो सही उत्तर महासागर है, क्योंकि वन, रेगिस्तान, पर्वत इनमें बहुत ज़्यादा परिवर्तन होते रहते हैं। महासागर जो है वो सबसे ज़्यादा स्थिर पारितंत्र हैं। इसके बाद है प्रश्न नंबर 21, पर्वत, पठार, भ्रंश, मैदान तथा झीलें किस श्रेणी के उच्चावच हैं। तो जैसे प्रथम श्रेणी के उच्चावच में आपके महाद्वीप और महासागर आते हैं और द्वितीय श्रेणी के उच्चावच में ये सब जो दिए हैं वो आते हैं। तो आंसर क्या होगा आपका, द्वितीय यानी सेकंड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब किसी वलन की दो भुजाओं के बीच का कोण 90 डिग्री से अधिक परंतु 180 डिग्री से कम होता है तो ऐसे वलन को क्या कहते हैं? वलन के बहुत सारे प्रकार हैं। देखो ये सब वलन के प्रकार ही दिए हैं। बंद वलन क्या है, खुला, प्रतिवलन, समनत वलन। तो इसका जो उत्तर है वो है खुला वलन। जो एक्यूट एंगल पे बना होता है 45 डिग्री से कम पे, उसको बंद वलन कहते हैं। ठीक है, समनत वलन वो होता है जिसकी दोनों भुजाएं समान रूप से झुकी होती हैं। जब वलन वाला हम यहाँ पे चैप्टर पढ़ेंगे तब हम आपको ये चीज़ बताएंगे। अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। मैंने पहले ही बता दिया है कि हम बी ए फर्स्ट ईयर की जो ज्योग्राफी है वो अपने इस चैनल पे पूरी तरीके से आपको पढ़ाएंगे, आपके पेपर होने से पहले ही पूरा कर देंगे। नेक्स्ट है हाइड्रोफाइट किसे कहते हैं? सामूहिक जानवर है, जलीय पौधा है, पौधीय रोग है, जड़ रहित पौधा है। अगर इसके शब्द पे आप जाएंगे तो हाइड्रो वर्ड जो है ये वाटर से रिलेट करता है, यानी पानी से। तो सीधी सी बात है, एक जलीय पौधा है। ठीक, क्वेश्चन नंबर 24 देखते हैं, निम्नलिखित में से सही नहीं है। चार ऑप्शन दिए हैं कि वलित पर्वत जो है वो भूतल के नवीनतम पर्वत हैं, भाई बिल्कुल सही है। इनका निर्माण अवसादी चट्टानों में दबा हुआ मोड़ पड़ने से हुआ है, बिल्कुल है। इनमें सागरीय जीवों के अवशेष पाए जाते हैं, भाई जब अवसादी चट्टान है तो सागरीय जीवों के अवशेष पाए ही जाएंगे। तो डी वैसे गलत है लेकिन पढ़ लेते हैं। तो क्या है कि दरार या भ्रंश के निर्माण के कारण होता है। भाई वलित पर्वतों का निर्माण वलन से होगा, दरार और भ्रंश से थोड़ी ना होगा। क्वेश्चन नंबर 25 है कि जब चट्टानों में दरार पड़ने से चट्टान के दोनों खंड आमने सामने खिसकते हैं, यानी when the rock cracks such as both part of rock shift in front of one each other then found fault is known as सोपानी, व्युत्क्रम, भ्रंश कगार या सामान्य भ्रंश। तो इसका सही उत्तर जो है वो है व्युत्क्रम भ्रंश, यानी सही टिक लगा हुआ है इस पे। क्वेश्चन नंबर 26 देते हैं, महासागरों में सूर्य की किरणें कितने अंदर तक प्रवेश कर पाती हैं? तो नॉर्मली अगर देखें सारे कंडीशन सेम हो तो, तो थाउजेंड मीटर तक प्रवेश कर जाती हैं, ठीक है, लेकिन नॉर्मली जहाँ तक प्रवेश करती हैं वो तो 200 मीटर है और ये सही है। क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं, चट्टान में चट्टान में वलन की क्रिया होने पर वलन का कुछ भाग ऊपर और कुछ भाग नीचे धंस जाता है, नीचे धंसे हुए भाग को कहते हैं। देखो प्रश्न में तो इन्होंने ये वलन और भ्रंशन वाले चैप्टर को तो जिद करके पकड़ लिया है कि यहीं से क्वेश्चन पूछेंगे। खैर इसका जो सही उत्तर है वो है हमारा अभिनति, यानी सही है। जो ऐसे ऐसे जब वलन होता है तो जो नीचे वाला धंसा वाला भाग है उसको अभिनति कहते हैं, ठीक है, यानी एंटीक्लाइन सॉरी सिंकलाइन, और जो ऊपर उठा वाला भाग होता है इसको अपनति यानी एंटीक्लाइन कहते हैं। ये सिंकलाइन है और ये एंटीक्लाइन है, यानी ये अपनति है और ये अभिनति है। 28 देखते हैं, महासागरों में तापीय प्रतिलोमन की अवस्था कहाँ पाई जाती है? इंग्लिश में बोलेंगे थर्मल इन्वर्जन, तो कहाँ पाई जाती है? तो ये सही है उच्च अक्षांशों के खुले महासागरों में। 29 देखते हैं, कौन सी संकल्पना के अनुसार ग्रहों तथा पृथ्वी की उत्पत्ति केवल एक ही वस्तु तारा से हुई है? ठीक है, तो यह है अद्वैतवादी। अद्वैतवादी मतलब जो एक मानता है, द्वैतवादी मतलब जो दो मानते हैं, राइट। तो सही उत्तर क्या है? अद्वैतवादी। अद्वैतवादी संकल्पना के जो प्रतिपादक हैं उनमें आपके कास्ते द बफन आएंगे, इमैनुअल कांट आएंगे, कांट जिनकी वायव्य राशि परिकल्पना है, लाप्लास आएंगे निहारिका परिकल्पना वाले, ठीक है।
अगला देखते हैं पृथ्वी का व्यास कितना है। देखो सब जीके का क्वेश्चन पूछे हुए हैं, यानी रेडियस कितनी है अर्थ की, तो बारह हज़ार सात सौ छप्पन है, तो भाई आठ सौ हम मान सकते हैं। पृथ्वी के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है? देखो कितना आसान क्वेश्चन पूछा है, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में बताओ कि इसका सही उत्तर क्या है। और कमेंट वगैरह आप लोग किया करो तो फिर हमें भी पता चलेगा कि कौन से लोग देख रहे हो, कितने लोग मन से देख रहे हो, तो ही आगे वीडियो बनाने में हमें भी मज़ा आएगा। फिर है निम्न में से किसने बताया था कि पृथ्वी की उत्पत्ति गैस एवं धूल कणों से हुई है? तो ऑटो स्मिट की अंतर तारक धूल परिकल्पना है ना, तो उन्होंने ही बताया था। जेम्स जींस की ज्वारीय परिकल्पना है, कांट की वायव्य राशि है और रसेल की द्वैतारक है। महान हिमयुग यानी जो ग्रेट प्लीस्टोसीन पीरियड हो किससे संबंधित? देखो इसीलिए जब पेपर आपका आए तो इंग्लिश वाले सेक्शन में भी चले जाओ, प्लीस्टोसीन यहाँ लिखा ही है, प्लीस्टोसीन ऑप्शन में भी है, हिंदी में देखते तो नहीं जान पाते, अंग्रेजी में देखो जान जाओगे। क्वेश्चन नेक्स्ट देखते पृथ्वी के दो सबसे छोटे महाद्वीप हैं। देखो जिन्होंने किया है इन्होंने ये गलत करके आ गए हैं। सबसे छोटे जो महाद्वीप हैं वो ऑस्ट्रेलिया और यूरोप हैं। फिर है पृथ्वी की आयु लगभग कितनी है? साढ़े चार अरब वर्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसने कहा था कि पृथ्वी गोलाकार है? चार ऑप्शन दिए हैं। अरस्तु ने कहा था, कोपरनिकस ने ग्रहों की गतिकी का नियम दिया था। ज्वालामुखी उद्गार किस सागर में नहीं होते हैं? चार ऑप्शन है, बाल्टिक, काला सागर, कैरेबियन और कैस्पियन सागर। ठीक है, तो इसमें से किसमें नहीं होते हैं? सही उत्तर आपका है बाल्टिक सागर, बाल्टिक सागर में नहीं होते हैं। थर्टी एट है, क्वार्टजाइट कायांतरित होता है, यानी क्वार्टजाइट जो है ये कायांतरित चट्टान है, यानी मेटामॉर्फिक है। ये किससे बनती है? कौन से चट्टान का जब मेटामॉर्फिज्म होता है तो बनती है, तो बलुआ पत्थर जो है वो बदल करके क्वार्टजाइट बन जाता है। फिर है कौन सी विश्व की सबसे गहरी झील है? देखो सब जीके के क्वेश्चन है, सामान्य ज्ञान के प्रश्न है। बैकाल झील विश्व की सबसे गहरी झील है। टिटिकाका जो है वो सबसे ऊंची झील है। ठीक है, मृत सागर जो है ये क्या है? ये साल्ट लेक यानी खारे पानी की एक बड़ी झील है। ठीक, फिर टेलर घाटी कहाँ पाई जाती है? ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका, कनाडा, साउथ, संयुक्त राज्य अमेरिका। मैंने कहा था कि मैप लोकेशन में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। ठीक है, तो ये मैप में आपके दिख भी रहा है, ये पाई जाती है अंटार्कटिका में। फिर है दक्षिणी एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? अटाकामा, कोलोराडो, कालाहारी और थार। मजे की बात देखो बाकी तीन जो है दक्षिण एशिया के हैं ही नहीं, थार ही बचा, तो ये है। अटाकामा कहाँ का है? साउथ अमेरिका का है। कोलोराडो कहाँ का है? नॉर्थ अमेरिका में है। कालाहारी कहाँ का है? अफ्रीका का है। ठीक है, फिर संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल, देखो कितना आसान प्रश्न है, ये भी आप बताइए, लिखिए कमेंट बॉक्स में 42 में ये सही है। फिर है 43 बृहत बेसिन यानी जो ग्रेट बेसिन है वो कहाँ है? अमेरिका में है। ठीक है, फिर है विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा, ठीक है, इस मामले में हम लोग भाई धनी हैं, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा हमारे यहाँ ही पाया जाता है जो गंगा ब्रह्मपुत्र द्वारा बनाया गया है। फिर निम्नलिखित में से विश्व में कौन सी सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है? Which among the following longest, तो लॉन्गेस्ट जो है वो एंडीज है, हाईएस्ट जो है वो हिमालयाज है। बहुत देखो कितने आसान प्रश्न है। सामान्य अपरदन चक्र का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो पेंक और डेविस सबने किया, लेकिन सामान्य अपरदन चक्र जो है वो डेविस का है। देखो बीच में आसान प्रश्न है, लेकिन इतने लेकिन बीच बीच में आसान है, आपको पढ़ना पूरा पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि अब जो है एग्जाम स्कोरिंग होता है। संसार की छत कहा जाता है, ये बहुत आसान क्वेश्चन है, पामीर ने सही लगाया है। जो पामीर की नॉट है, पामीर की गांठ जिसको बोलते हैं, उसको रूफ ऑफ द वर्ल्ड कहते हैं। सबसे ऊंचे पठार जो तिब्बत का पठार है उसका एक हिस्सा है। फिर सीस्मोग्राफ से क्या नापा जाता है? तो सीस जो सीस्मोग्राफ है, तो सीस्मो सीस्मो वर्ड जो है, सीस्मो और सीस्मिक वेव्स, ये सब जो रिलेटेड है वो भूकंप से रिलेटेड है, ठीक है, तो इसलिए अर्थक्वेक को यानी भूकंप को नापा जाता है। माउंट एवरेस्ट कहाँ है, किस देश में? पाकिस्तान, भारत, चीन, नेपाल। बहुत सारे लोग भारत की गलती करते हैं, लेकिन जो माउंट एवरेस्ट है वो नेपाल में है। नेपाल में इसका नाम सागर माथा है। और एक चीज़ मजे की बात जान लो, चीन में जो माउंटेन होते हैं उनको उनको शान बोलते हैं। शान माने माउंटेन होता है वहाँ की भाषा में। नान शान, थियान शान, ये सब वहाँ के पर्वतों के नाम है। फिर विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात नियाग्रा है। फिर मशरूम चट्टान के संबंधित है, ठीक है, मशरूम चट्टान तो ये संबंधित है आपके मरुस्थलीय स्थलाकृति से। वहाँ पे बंदे छत्रक शिला इसको हिंदी में बोलते हैं, ठीक है। आप Savindra Singh की जब हिंदी वाली हिंदी मीडियम की भौतिक भूगोल पढ़ोगे तो छत्रक शिला लिखा होगा, लिखो, लेकिन यहाँ पे देखो आप केवल छत्रक शिला जानते होगे तो कर नहीं पाओगे। फिफ्टी है भू भूपृष्ठ का अवसादी शैलों से ढके हुए भाग का कितना प्रतिशत है, ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर है वो है पचहत्तर प्रतिशत। पचहत्तर प्रतिशत जो भाग है पूरा वो अवसादी शैलों का बना है। फिर है मग्न तटों का, यानी जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ है, तो सबसे ज़्यादा विस्तार किस महासागर में है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है आपका अटलांटिक में। अटलांटिक महासागर में 13.3 परसेंट जो है ये आपके कॉन्टिनेंटल शेल्फ पाए जाते हैं। पैसिफिक ओशन जो है वहाँ पे 5.7 परसेंट पाए जाते हैं और जो हिंद महासागर है वहाँ पे 4.2 परसेंट पाए जाते हैं। आर्कटिक वगैरह में चूँकि ये मुख्य महासागर में आते नहीं हैं तो ये सब यहाँ पे कोई ध्यान, इसमें कोई काउंट नहीं है, मुख्य महासागर यही तीन हैं। फिर है ज्वारीय परिकल्पना, अभी पीछे बात हुई ही थी, जेम्स जीन्स की ज्वारीय परिकल्पना है, जेफरीज ने उसके बाद में संशोधन किया था, नहीं जीन्स और जेफरीज बोलेंगे। फिर अग्निवलय यानी रिंग ऑफ फायर कहाँ पे है पता ही है, प्रशांत परिमेखला पिछली जो है जो पिछला पेपर था उसमें भी ये आया था। देखो ये भी पिछले प्रश्न पत्र में आया हुआ था कि किस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर प्रकाश स्तंभ का स्ट्राम्बोली को, क्योंकि एक एक्टिव वॉल्केनो सक्रिय ज्वालामुखी है ये, और इसमें कंटिन्यू इसमें से मैग्मा निकलता रहता है जो कि दूर से चमकता दिखाई देता है और इसीलिए इसको प्रकाश स्तंभ बोलते हैं।
अगला प्रश्न है, कौन सा नदी का निक्षेपात्मक स्थल रूप नहीं है? यानी नदी के निक्षेप से कौन नहीं बनता है, डिपोजिशन से कौन नहीं बनता है? बाढ़ का मैदान बनता है, प्राकृतिक तटबंध बनता है, जलोढ़ पंख शंकु ये भी बनता है, नदी विसर्प जो है वो नहीं बनता है। नदी विसर्प मतलब नदी का इस तरीके से घूम करके चलना। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन स्थल रूप वायु अपरदन से बना है? जलप्रपात, यर्डंग, युवाला या टर्न। जलप्रपात नदी अपरदन से है, युवाला और टॉर्न, यु, युवाला जो है भूमिगत अपरदन से है, टॉर्न जो है ये हिमनद से यानी ग्लेशियर से है, तो यार्डंग जो बचा ये वायु अपरदन से, यानी सही उत्तर है बी। आगे देखते हैं, स्थल रूप संरचना प्रक्रम व्यवस्था का प्रतिफल है, किसने कहा था? पिछले वीडियो में भी यही बात बताई गई थी, डब्ल्यू एम डेविस ने कहा था। यानी आप अगर, मैंने पहले ही बताया था, अगर आप ये प्रीवियस ईयर पेपर देखोगे तो बहुत बेहतरीन करोगे। फिर ये पेडिमेंट का संबंध किससे है? तो सही उत्तर है नदी से। आगे देखते हैं 61, निम्नलिखित में से कौन रासायनिक विधि से निर्मित अवसादी चट्टान का उदाहरण है? तो ये आपका जिप्सम है। क्वेश्चन अगला है कि जो महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत है यानी कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी वो किसकी है? तो ये है वेगनर की। ठीक है, अल्फ्रेड वेगनर का महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत है। अल्फ्रेड वेगनर सबसे पहले थे जिन्होंने ये चीज़ बताया था कि जो महाद्वीप और महासागर हैं, ठीक है, नहीं जो महाद्वीप हैं ये प्रवाह में है, मतलब ये गति करते हैं, सबसे पहले इन्होंने बताया था। फिर यू आकार की घाटी का निर्माण किससे किससे होता है? तो सही उत्तर हिमानी है, हिमानी द्वारा होता है। वी आकार नदी द्वारा होता है। फिर है निम्नलिखित में से कौन टर्शियरी युगीन पर्वत नहीं है? तो हिमालय भी है, आल्प्स भी है, एंडीज भी है। अपलेशियन जो है वो नहीं है। ये तीनों टर्शियरी यानी नवीन युग के पर्वत हैं, हिमालय, आल्प्स और एंडीज। एंडीज साउथ अमेरिका में है, आल्प्स यूरोप में है और हिमालय आपके एशिया में है। क्वेश्चन नंबर 65 है, प्राणियों और पादपों की जातियों में अधिकतम विविधता कहाँ मिलती है? आपके पास चार ऑप्शन, इनमें से कहाँ मिलती है? तो जो आपके उष्णकटिबंधीय आर्द्र वन है ना, यानी जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, वहाँ पे बहुत विविधता मिलती है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में किस तिथि को दिन और रात बराबर होते हैं? ठीक है, तो दिन रात बराबर होते हैं यानी जिनको इक्विनॉक्स बोलते हैं। तो ऐसा तब होता है जब सूर्य जो है भूमध्य रेखा पर लंबवत चमकता है, तो दो बार चमकता है, एक बार 21 मार्च को, दोबारा 23 सितंबर को। फिर वायुमंडल कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने पर क्या घटित नहीं होगा? गर्मी बढ़ेगी? जी हाँ बढ़ेगी। बर्फ पिघलेगी? बिल्कुल पिघलेगी। समुतल घट जाएगा, बर्फ पिघलेगी तो काहे घट जाएगा, मतलब यही गलत है। वायुमंडल ताप बढ़ जाएगा? बिल्कुल बढ़ेगा। ग्लोबल वार्मिंग मतलब ग्रीन हाउस गैस है, ग्लोबल वार्मिंग होगी। 68 सबसे आर्द्रतम स्थान, आर्द्रतम यानी वेटेस्ट प्लेस कहाँ होगा? जहाँ खूब बारिश होगी। पहले चेरापूंजी में होती थी, अब मासिनराम में रिकॉर्ड होती है, है दोनों मेघालय में। ठीक, फिर वायुमंडल में ओजोन परत की भूमिका क्या है? बहुत छोटी क्लास से पढ़ते चले आते हो, जो पराबैंगनी किरणें यानी जो अल्ट्रावायलेट रेज हैं इनसे हमारी रक्षा करता है।
अब देखो फिर ओजोन से ही क्वेश्चन, कहाँ स्थित है? समताप मंडल में है। फिर उत्तरी गोलार्ध में कर्क संक्रांति के समय 12 घंटे का दिन होगा। देखो अभी पिछला भी क्वेश्चन था, ये सब अर्थ के मूवमेंट से संबंधित है। तो कहाँ, जब भाई कर्क संक्रांति है तो कर्क रेखा पे होगा, मकर संक्रांति में मकर रेखा पे होगा। टार्नेडो बहुत प्रबल है, जो कहाँ उत्पन्न होते हैं? जो चक्रवात के जो यानी जो साइक्लोन होते हैं उनके स्थानीय नाम के हिसाब से पूछा गया तो कैरेबियन सागर में इन्हीं को टार्नेडो कहते हैं, चीन सागर में टाइफून कहते हैं, अरब सागर में चक्रवात कहते हैं। ठीक है, वायुमंडल की सापेक्षिक आर्द्रता मापी जाती है, तो जो सापेक्षिक आर्द्रता है वो नापी जाती है हाइग्रोमीटर में। आगे देखते हैं, इक्विनॉक्स वर्ष में दो बार जब दिन और रात बराबर होते हैं होता है। देखो यही प्रश्न पीछे, पीछे पूछा था, अभी यही देखो पलट के दिखाते हैं आपको, ये देखो वही प्रश्न पूछा था ना 66 में, और देखो यही प्रश्न जो है आपका फिर 74 में पूछ लिया गया है। आगे देखो विली विली क्या है, अभी मैंने बताया था ऑस्ट्रेलिया का उष्णकटिबंधीय चक्रवात। सौर ऊर्जा की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका क्या है? तो सब, सब में है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण जल चक्र के लिए यानी जो वाटर साइकिल है उसके लिए। विश्व में सबसे अधिक क्षेत्र पर फैले सदाबहार घने वन कहाँ स्थित है? तो चार ऑप्शन जो है इसमें ब्राज़ील सही है, ब्राज़ील में सबसे ज़्यादा अमेजॉन बेसिन है ना वहाँ पे, तो अमेजॉन बेसिन में फॉरेस्ट पाए जाते हैं। पृथ्वी की सतह से ओजोन परत की ऊंचाई कितनी है? तो 10 से 12 किलोमीटर से पाई जाने लगती है, लेकिन 20 से 30 किलोमीटर के बीच सबसे ज़्यादा सांद्रता यानी सबसे ज़्यादा कंसंट्रेशन होता है। फिर घने वन अधिकतर मिलते हैं कहाँ पे? सीधी सी बात है विषुवत रेखा के पास। पृथ्वी के चारों ओर गैस के समूह को क्या कहते हैं? वायुमंडल कहते हैं। वायुमंडल की परिभाषा भी यही जान लो। वर्ष भर दिन एवं रात बराबर होते हैं। भाई कितनी बार एक ही प्रश्न पूछोगे मिस्टर Awadh University भूमध्य रेखा पर। भूमध्य सागरीय क्षेत्र में भारी वर्षा होती है, तो भूमध्य सागरीय क्षेत्र इसीलिए प्रसिद्ध हैं क्योंकि वहाँ शीत ऋतु में बारिश होती है। पिछली वीडियो में इनका जो है अक्षांशीय विस्तार पूछा गया, बताया गया था, प्रश्न में था। किस अक्षांश पर वार्षिक तापांतर न्यूनतम होगा? भैया ये भी भूमध्य रेखा पर होगा। एक ही टॉपिक से इतने प्रश्न पूछे हैं, अब सोच लो अगर आपने पूरी किताब नहीं पढ़ी है और एक टॉपिक मिस कर दिया है केवल, तो उस टॉपिक से आप अगर पूरा आपका पेपर या तो खराब हो सकता है या बन सकता है, तो मन से पढ़िए। और आपको तो पता ही है कि जो ये ग्रेजुएशन की मेरिट है वो कितना ज़्यादा इम्पार्टेंस रखती है। तो सही उत्तर क्या है? भूमध्य रेखा। भूमध्य रेखा का जो शीत ऋतु है वहाँ की रातों को ही कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि अधिकांश मौसम गतिविधियाँ वायुमंडल की किस परत में होती हैं? सीधी सी बात है, क्षोभमंडल में यानी ट्रोपोस्फेयर में होती हैं। वायुमंडल के किस परत में कृत्रिम उपग्रह स्थापित किए जा सकते हैं? तो आयनोस्फीयर या थर्मोस्फीयर जिसको तापमंडल बोलते हैं, आयन मंडल बोलते हैं, वहाँ से लेकर के और जो बाह्य मंडल एग्जोस्फीयर है वहाँ तक होते हैं, तो थर्मोस्फीयर इसका सही उत्तर है। फिर है ओजोन क्षीणता का प्रत्यक्ष प्रभाव क्या होता है, यानी अगर ओजोन लेयर डिप्लेशन होगी तो उसका सबसे बड़ा नुकसान क्या होगा, तो पराबैंगनी और विकिरण में क्या हो जाएगी, वृद्धि हो जाएगी। ठीक है, आ, ये सारी चीज़ें होंगी। प्रत्यक्ष प्रभाव में आप कहोगे कि चर्म कैंसर होता है, ये सही है, ये सही है, प्रत्यक्ष प्रभाव यही है। ठीक, यानी जो दिखाई पड़े ना। फिर एक निम्न में कौन सा भूमध्य सागरीय जलवायु के अंतर्गत नहीं आता है? कैलिफोर्निया, बोलिविया, पर्थ या केपटाउन, तो ये आता है, ये आता है, ये आता है, नहीं आता है, ये वाला नहीं, बी ऑप्शन सही है। विकिरण संचालन और संवहन क्रियाएं संपन्न होती हैं, ये सब जो है ये वायुमंडलीय हलचलों से संबंधित है और जो कि केवल परिवर्तन मंडल यानी ट्रोपोस्फेयर में होती है। फिर है निम्नलिखित में किस जलवायु की उत्पत्ति हवाओं के स्थानांतरण के कारण होती है? तो मानसूनी जलवायु इसीलिए फेमस है क्योंकि साल में एक बार इनका टोटल रिवर्सल होता है और इसीलिए ये मानसून होते हैं और वही मानसूनी जलवायु है। फिर है निम्नलिखित खाद्य श्रृंखला में से यदि हिरन को हटा दिया जाए तो क्या होगा? घास, हिरन और शेर, अगर हिरन को हटा दोगे तो शेर घास खाने लगेगा। क्यों भाई, हिरन नहीं है तो डायरेक्ट शेर घास खाएगा। <laughs> ऐसा नहीं होगा, सीधी सी बात है, घास अब बढ़ने लगेगी, घास को कोई खाने वाला नहीं रहेगा और हिरन रहेगा नहीं तो शेर खाएगा क्या, तो शेर की मात्रा घटने लगेगी, यानी डी वाला सही है। देखो अगर आपको वीडियो पसंद आती हो तो ये आपकी नैतिक जिम्मेदारी है कि आप वीडियो को शेयर करें और कमेंट बॉक्स में फीडबैक जरूर दें। क्वेश्चन नंबर 91 है कि नंदा देवी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन है। नंदा देवी जो है वो वैसे पर्वत उत्तराखंड में है, तो ये भी चीज़ें उत्तराखंड में ही होगी। कौन सा कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है, यानी जो खुद से बनाया गया हो, तो भाई धान का खेत जो ह्यूमन बनाता है, बाकी तो प्राकृतिक है। कोहरे में कितनी दूरी तक दृश्यता पाई जाती है? ठीक है, ये आपका प्रश्न है, तो सही उत्तर है हंड्रेड मीटर तक। ऑक्सीजन की मात्रा कितनी ऊंचाई पर नगण्य हो जाती है? तो इसका सही उत्तर फिफ्टी मीटर, पचास किलोमीटर है, ये गलत लगा हुआ है यहाँ पे। फिर है ध्रुवीय क्षेत्र प्रदेशों में हवाओं के तेज चलने का कारण क्या है? तो जो चक्रवात संचरण है यानी सर्कुलर ट्रांसमिशन है, इसकी वजह से, यानी जो आपकी वहाँ पे वायु राशियाँ उत्पन्न होती हैं ना, गर्म वायु राशियाँ और ठंडी वायु राशियाँ, तो उनके जो संचरण है इसकी वजह से जो है वहाँ पे तेज हवाएं चलती हैं। फिर है जो वाला है वो किस प्रकार के अपरदन का कारक है? तो भूमिगत जल के अपरदन कारक है। युवाला और पोलजे वो सब जैसे जैसे साइज में बड़े होते हैं तो नाम बदलता चला जाता है। रेड डाटा बुक में किसका विवरण दिया जाता है? जो संकटापन्न पादप और जीव जंतु हैं इनका विवरण होता है। फिर है पथरीले कंकरीले मरुस्थल को क्या कहते हैं? अर्घ, रेग, हमादा या इंसेलबर्ग। सही उत्तर है रेग।
क्वेश्चन 99 है, गंगा डेल्टा के सुंदरबन का विशिष्ट पेड़ है, तो सुंदरवन नाम ही इसीलिए पड़ा हुआ यहाँ पे सुंदरी के वृक्ष पाए जाते हैं। और ये रहा आपका आखिरी क्वेश्चन, वायुमंडल में पाई जाने वाली गैसों को आरोही क्रम में लगाएँ। आरोही माने क्या होता है? बढ़ते हुए क्रम में। अगर हम इसमें देखेंगे तो ये आरोही क्रम में तो किसी तरीके से हो नहीं पाएगी, क्योंकि आप, मैं आपको प्रश्न बता देता हूँ, आप खुद देखो, इनको यहाँ पे अवरोही लिखते तो ज़्यादा ठीक था। आप खुद ही देखो, जो नाइट्रोजन है वो पाई जाती है आपका सेवेंटी एट परसेंट, जो आपका ऑक्सीजन है वो पाया जाता है ट्वेंटी पॉइंट नाइन परसेंट, ठीक है, और जो आपका आर्गन है इसके बाद वो है ज़ीरो पॉइंट नाइन परसेंट, और फिर आपका जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री, ठीक है। ये मुख्य चार गैसें हैं जो पाई जाती हैं। इसके बाद में नियॉन वगैरह है। अब आप आरोही माने होता है बढ़ता क्रम, अवरोही माने होता है घटता क्रम। तो अगर ऐसे इसको लिखोगे तो घटते क्रम में हो जाएगा, ऐसे अगर होता तो आपका ये वाला जो है वो सही हो जाता, लेकिन इन्होंने जो अवरोही, इन्होंने जो आरोही लिखा है तो वो तो इसमें कहीं भी नहीं सेट हो रही है। तो अब ये पेपर की समस्या है। खैर आपको जानकारी हो यही पर्याप्त है। तो आपको वीडियो कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। भौतिक भूगोल के हमने तीनों ईयर के जब से ऑब्जेक्टिव टाइप हो रहे हैं हमने सॉल्व कर लिए हैं। अब जो है हम आपको मानव भूगोल के जो प्रश्न पत्र है 2020 में मानव भूगोल का प्रश्न हुआ नहीं था कोरोना की वजह से, 2018-19 का पेपर हम आपको जल्द ही प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। तब तक आप चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करिए, जुड़े रहिए हमसे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।